नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं Leukorrhea का ट्रीटमेंट, जिसे सफ़ेद पानी आना भी कहते हैं। कुछ म्यूकस का टाइप का होता है, सफ़ेद पानी आता है। उसके ट्रीटमेंट के बारे में हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि आखिर उसका प्रोसीजर क्या होता है, उसका साइन एंड सिम्टम्स क्या होता है, उसके काउजेस क्या होता है, उसके ट्रीटमेंट क्या होते हैं। देखिए, ट्रीटमेंट में तरह तरह का मेडिसिन चलता है और लंबे समय तक मेडिसिन चलता है। अब ये जो मेडिसिन है वो कुछ फंगल मेडिसिन भी होते हैं, कुछ एंटीबायोटिक भी होते हैं, सभी को कॉम्बिनेशन में मिला के दिया जाता है। वैसे देखिए, पहले तो हम बात करें कि Leukorrhea होता क्या है। देखिए, Leukorrhea एक फीमेल डिजीज़ है। फीमेल मतलब कि ये वजाइनल डिजीज़ होता है, जो कि फीमेल के बॉडी ऑर्गन में ये होता है। वहाँ से White discharge होता है वजाइना से। कुछ इस प्रकार का ये म्यूकस होता है, आप यहाँ पे जो देख रहे हैं कुछ ऐसा ये म्यूकस होता है, वाइट वाइट कलर का कुछ ऐसा ऐसा होता है। तो ये म्यूकस बॉडी के, फीमेल के बॉडी से निकलता है। कुछ यहाँ पे देख रहे हैं, ये आपका यूट्रस है और ये यूट्रस जो है आपका यहाँ पे ये निकलता है यहाँ पे, और ये कुछ इसमें फंगस बैक्टीरिया वगैरह प्रेजेंट होते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है यहाँ पे इसी जगह पे, और यहाँ से ये निकलते हैं, ऐसे निकलते हैं। तो ऐसा कुछ ये होता है, ये वजाइनल इन्फेक्शन है। तो ऐसा ही होता है। तो इसके ट्रीटमेंट के लिए हम लोग आ, कुछ मेडिसिन लेते हैं, एंटीबायोटिक, एंटी फंगल, तो ये ठीक हो जाता है। तो ऐसा कुछ ये White discharge होता है। ये वाला गलत हो गया है, इसको काट दिया। यहाँ पे कुछ ऐसा येलो कलर का या फिर ये वाइट कलर का यही होता है, थिक या थिन कुछ भी हो सकता है, म्यूकस की तरह होता है या फिर मोटा हो सकता है या पतला हो सकता है। तो ऐसा कुछ ये होता है। अब देखिएगा साइन एंड सिम्टम्स क्या होता है और किन कारणों से होता है। इसका कलर जो है वो कंसिस्टेंसी होता है उसका, हो सकता है उसमें या फिर हो सकता है वो मोटा हो, ऐसा कुछ हो सकता है, उसमें इरिटेशन हो सकता है या फिर पेन हो सकता है या फिर जलन जैसी सेंसेशन जैसी, या फिर यूरिनेशन में इरिटेशन या फिर इंटरकोर्स में पेन हो सकता है। तो ये सभी समस्याएँ देखा जाता है जनरली। और वहाँ पे सबसे मेन रूप से देखा जाता है कि यहाँ पे वाइट कलर का जो डिस्चार्ज हो रहा है उसको देखा जाता है। अब कारण क्या है, किन कारणों से होता है, तो इसका कारण ये है कि हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है, तो इसमें होता है। दूसरा बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तीसरा फंगल इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर एसटीडी इन्फेक्शन होता है तो उसमें, या फिर पुअर हाइजीन है, या फिर आ, कुछ कोई फॉरेन मैटर मैटर्स आ गए हैं उसमें, तो उसके कारण इन्फेक्शन होता है, तो उसमें हो सकता है ये। तो ये सभी कारण है। ये एसटीडी का फुल फॉर्म होता है सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़, तो ये सब इसका मतलब ये समझिएगा। और यहाँ पे देख रहे हैं ये सभी समस्याओं के कारण ये हो सकता है वजाइनल डिस्चार्ज, तो ऐसा कुछ ये होता है। अब यहाँ पे ट्रीटमेंट का बात करें तो सबसे पहले ट्रीटमेंट देखा जाता है कि उसमें क्या दिया जाए। तो सबसे पहले कोई भी पेशेंट अगर आते हैं तो उसमें पहले इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इंजेक्शन जो है वो इंस्टेंट वे में रिलीफ देने का काम करता है। तो पहले तो अगर फ्लूइड लॉस हुआ होगा तो उनको कमजोरी होगा, तो उस समय आप उनका बीपी चेक करके या फिर उनका शुगर चेक करके आप डीएनएस का प्रयोग कर सकते हैं या फिर आरएल का प्रयोग किया जाता है। इसका यूज़ किया जा सकता है डिहाइड्रेशन को मेंटेन करने के लिए। उसके बाद एक जेंटामाइसिन एंटीबायोटिक का यूज़ किया जाता है। ये एंटीबायोटिक जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को किल करने में मदद करता है। और यहाँ पे एक डेक्स्ट्रा डेक्सामेथासोन है जो कि डेक्सोना के नाम से अवेलेबल होता है। इसका यूज़ जो है वो इन्फ्लामेशन को कम करने में मदद करता है ये। तो ये सभी ट्रीटमेंट जो है इसका यूज़ किया जाता है इंस्टेंट वे में।
उसके बाद फिर देखा जाता है कि अब पेशेंट थोड़ा नॉर्मल है या फिर उनमें फ्लूइड का कमी दूर हो गया है, या D N S R L ये सभी चला सकते हैं, एन एस चला सकते हैं, या फिर वहाँ पे अगर कमजोरी ज़्यादा है तो एम बी आई का भी यूज़ किया जाता है। वो एम बी आई जो है वो एन एस के साथ में ही चला दिया जाए तो कोई दिक्कत नहीं होता। ये अपने अकॉर्डिंग देखा जाता है कि पेशेंट का हालत कैसा है, उसके हिसाब से चलाया जाता है। तो ये सभी चीज़ों को चलाया जाता है। उसके बाद फिर देखा जाता है कि टैबलेट पे शिफ्ट किया जाता है उनको। टैबलेट में क्या क्या दिया जाता है, तो यहाँ पे फ्लुकोनाजोल टैबलेट है, ये फंगल इन्फेक्शन के लिए यूज़ किया जाता है। इसको वीकली सप्ताह में एक बार यूज़ किया जाता है, वीकली। और यहाँ पे ये कैप्सूल जो है ये सपोजिटरी है, ये सपोजिटरी ये खाने वाला नहीं है, ये खाने वाला था, ये खाने वाला नहीं है। इसका यूज़ किया जाता है आपका उस वजाइना में रखा जाता है इसको। वजाइना में सपोजिटरी है तो इसमें मिला हुआ है क्लिंडामाइसिन और क्लोट्रिमाजोल मिला हुआ है, तो इसको वजाइना में रखा जाता है, तीन दिनों तक रखा जाए तो बहुत अच्छा रहता है इसमें, और वो जितना भी इन्फेक्शन है उसको ख़त्म कर दिया देगा ये। तो दिन में एक बार इसको रखा जाता है। उसके बाद ये टैबलेट जो है ये एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट है जो कि 500 हंड्रेड एम जी में अवेलेबल होता है। इसे सात दिनों तक यूज़ किया जा सकता है, बहुत अच्छा काम करता है ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को किल करने में। तो इतना में फुल ट्रीटमेंट हो जाता है, लेकिन उसके बाद भी आता है कि हो सकता है उनमें कि ब्लड का लॉस हुआ हो या फिर फ्लूइड का लॉस हुआ हो, विटामिन का, न्यूट्रिशन का लॉस हुआ हो, तो उस समय कुछ ये, ये डाबर का आता है अशोका रिश्ता, तो इसका भी यूज़ किया जाता जाता है, जो कि आपको ज़रूरी नहीं है, आपके बॉडी का जो हार्मोन इम्बैलेंस हो जाता है तो उसको फुलफिल करने में मदद करता है ये। उसके साथ एक आता है पाउडर, जो कि ये पाउडर है, ये भी वही काम करता है, न्यूट्रिशन को मेंटेन करने में मदद करता है। और ये टेन ग्राम पाउडर मिल्क के साथ मिला के लिया जाता है इसको, सुपारी पाक इसको बोलते हैं। तो ऐसा कुछ ये होता है। तो ये सभी ट्रीटमेंट यूज़ किया जाता है जनरली Leukorrhoea के बीमारी में। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। यहाँ पे ऊपर से नीचे तक आपका ट्रीटमेंट हम बताने का प्रयास किए हैं। अगर इसका PDF लेना चाहते हैं या फिर आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे नंबर दिया गया है, उस नंबर पे आप व्हाट्सएप कीजिएगा और लिखिएगा hi I want to join this group. वहाँ पे सारे वीडियोस का PDF अवेलेबल है, तो उसको पढ़ के सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। तो धन्यवाद, मिलते हैं किसी और वीडियो में।